So hello guys, welcome back to another video. तो कैसे हैं आप सब? इस वीडियो में हम लोग देखते हैं कि Angel One पे आप फ्यूचर एंड ऑप्शन कैसे Activate कर सकते हैं या कोई भी सेगमेंट कैसे Activate कर सकते हैं। काफ़ी लोगों को ये करने में प्रॉब्लम आ रहा था क्योंकि जो एप्लीकेशन वो दे रहे थे फिर वो रिजेक्ट हो जा रहा था किसी कारण से, काफ़ी बार एरर भी दिखा जाता है। तो इस वीडियो में हम सारी चीज़ें जानेंगे कि कैसे रिजेक्ट होता है और कैसे रिजेक्ट ना हो। और कई बार कई बार क्या ऑप्शन है कि आप बिना डॉक्यूमेंट्स जमा कराए भी Activate करवा सकते हैं, वो कैसे वो भी देखेंगे। तो खैर मैं Angel One की वेबसाइट पे हूँ, लॉगिन कर लिया मैंने। अगर आपने लॉगिन नहीं किया है तो आप लॉगिन कर लीजिएगा। वैसे ये ज़रूरी नहीं कि आप डेस्कटॉप पे ही करें, बैटरी कम, ज़रूरी नहीं आप डेस्कटॉप पे ही करें, आप चाहें तो इसे मोबाइल में भी कर सकते हैं, मोबाइल में भी होगा, ऐप में भी हो जाएगा और मोबाइल में क्रोम में जाके आप लॉगिन करके भी कर सकते हैं। ठीक है, तो अगर आपके पास ऐप है तो ऐप में पहले बताता हूँ कैसे करना है। वेबसाइट के लिए भी बात सेम है। ठीक है, आप अगर वेबसाइट पे हो तो लॉगिन कर लो, उसके बाद अगर आप मोबाइल पे हो तो भी लॉगिन करके अंदर आ जाओ। उसके बाद अगर आप मोबाइल पे हो तो सिंपली आप नीचे अकाउंट्स का जो ऑप्शन आ रहा होगा बॉटम नेविगेशन में, तो उसमें आप अकाउंट्स में जाइए। अकाउंट्स में जाने के बाद ऊपर आपका profile आइकन होगा, ओके, profile आइकन पे क्लिक कीजिए, एकदम नीचे स्क्रॉल कीजिएगा तो आपको सेगमेंट्स दिखाई देंगे, Segment Subscriptions, ओके। यहाँ पे जो इक्विटी कैश ट्रेडिंग ये आपका पहले से Activate होगा क्योंकि अकाउंट बनाते समय ये सबसे मतलब बेस, और ये तो खैर Activate करना ही होता है, तो ये Activate मिलेगा आपको। और डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग आपका Activate नहीं होगा, मतलब अगर आप नए हो तो ऑब्वियसली आपका Activate नहीं होगा क्योंकि इसे Activate करना पड़ता है। ठीक है, तो अभी आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है Activate, अगर आप मोबाइल में हो तो। और सिमिलरली अगर आप वेबसाइट पे हो तो सिंपली आप अपने अकाउंट पे जाओ, profile आइकन पे क्लिक करो, नीचे आपको दिख जाएगा प्रोफाइल्स, एकदम नीचे जाओगे तो आपको दिख जाएगा इक्विटी कैश ट्रेडिंग और डेरिवेटिव्स ट्रेडिंग। ठीक है, इसे आपको सिंपली कर देना है क्लिक Activate. ठीक है, जब आप Activate क्लिक कर दोगे तो यहाँ आप डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं कि नहीं वो बात आती है। तो अगर आपके पोर्टफोलियो में होल्डिंग्स हैं, मतलब आपने शेयर खरीद रखा है, तो फिर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स देने की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि एट that time अपना अपना बैंक डिटेल्स भरते हो और बैंक से पैसा ट्रांसफ़र होता है तो उन्हें पता चल जाता है। ठीक है, डिटेल्स ये इवन मतलब Angel One के वेबसाइट पे भी मेंशन है डॉक्यूमेंट्स कब रिक्वायर होती है और कब नहीं होती है। जब आप ओपन करते हो इक्विटी कैश रहता है and activated by default, however if you want to activate another category you need to submit an activation request. और Angel One पे you don't have to submit any documents. ठीक है, मेरा भी ऐसे ही हुआ था, एक भी डॉक्यूमेंट्स देने की ज़रूरत नहीं पड़ी थी क्योंकि पोर्टफोलियो में स्टॉक्स की होल्डिंग्स थी। ठीक है, तो अगर आपके पास होल्डिंग्स है और अभी आप Activate करना चाहते हो तो कोई दिक्कत ही नहीं है, डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, पर अगर आपकी कोई होल्डिंग्स नहीं है, आप एकदम फ्रेश हो, नए नए, अभी कोई पैसे डिपॉजिट भी नहीं किए हैं, तो आपको डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, होल्डिंग्स नहीं है तो डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत क्या पड़ेगी वो भी बता देता हूँ। पहले अगर डॉक्यूमेंट्स आपके पास मतलब होल्डिंग्स है तब आपको डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और तब कैसा प्रोसेस है पहले वो बता देता हूँ।
तब अगर आप ऐप में जाओगे, नीचे जाके Activate पे क्लिक करोगे तो फिर आपको इस पेज पे लाएगा Angel One, ठीक है, Activate Segment. इसमें आपको जो जो कैटेगरी सेलेक्ट करना है, जैसे future and option, currency, commodity select कर लो आप। आ, इस टर्म्स एंड कंडीशन वाले पे टिक कर दो एंड Proceed to Activate. जब आप क्लिक करोगे तो आप इस पेज पे आओगे। इसमें आपको एक OTP आएगा आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे, ठीक है। आप वो OTP एंटर करिएगा और Authorize कर दीजिएगा। जैसे ही नेक्स्ट पेज पे जाइएगा तो यहाँ पे आपका रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगा, ठीक है। Your request for modification has been accepted and वो सबमिट हो जाएगा, ठीक है, रेफरेंस नंबर के साथ। पर अगर इनकेस आपके पास इक्विटी होल्डिंग नहीं है तो आप जैसे ही प्रोसीड कीजिएगा, यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स देने के लिए बोलेगा, ठीक है। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स मांग सकता है वो भी बता देते हैं। डॉक्यूमेंट्स में Angel One आपसे बैंक स्टेटमेंट मांग सकता है, फाइनेंशियल प्रूफ अगर है तो, ठीक है। बैंक स्टेटमेंट तो मैंडेटरी है, मांगेगा ही, और फाइनेंशियल प्रूफ या तो आईटीआर एक्नॉलेजमेंट हो या एनुअल अकाउंट या फॉर्म 16 जो सैलरी वाले एम्प्लॉयड लोगों को मिलता है, और net worth certificate, salary slip या copy of a demat account holding statement, ठीक है। इनमें से कोई एक और ये बैंक स्टेटमेंट, तो ये डिटेल्स मांगेगा, ठीक है। तो कोशिश कीजिएगा अगर आपके पास होल्डिंग नहीं है पोर्टफोलियो में तो इनमें से दो रेडी करके रखने के लिए, बैंक स्टेटमेंट और इनमें से कोई एक, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ वो अपलोड कर देना है, उसके बाद Authorize करने के लिए भेज देना है, OTP वेरीफाई करके, और आपका रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगा। और मतलब अगर आपका होल्डिंग्स है ना तो आपको थोड़ा दिन लगता है, थोड़ा दिन क्या 12 से 24 घंटे के अंदर ही आपका वेरीफाई हो जाता है, ठीक है, और Activate हो भी जाता है। मेरा मतलब वही 12 से 15-16 घंटा ऐसे लगा था और Activate हो गया था। आपको मेल भी आएगा Angel One की तरफ से एक एक्टिवेशन का, ठीक है। और रिजेक्शन होगा तो उसका भी मेल आएगा, आप उसमें पढ़ सकते हैं किस वजह से रिजेक्ट हुआ है। मोस्ट ऑफ द टाइम जो रिजेक्ट होता है वो डॉक्यूमेंट सही नहीं देने की वजह से, ठीक है, गलत डॉक्यूमेंट या डॉक्यूमेंट का जो तरीका है वो सही नहीं हो। जैसे अगर आप डॉक्यूमेंट का स्क्रीनशॉट लेके भेज रहे हो, जो ओरिजिनल स्लिप है पीडीएफ फॉर्मेट में या जो भी फॉर्मेट में वो नहीं दे रहे हो, तो ऐसे केसेस में आपका रिजेक्ट हो जाता है, तो इससे बचिएगा। And thank you for watching. I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई भी अगर कन्फ्यूजन हो तो आप प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसे क्लियर करने की कोशिश करूँगा। और इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस लाने वाला हूँ मैं, तो काइंडली सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में।